हेलो, कैसे हो आप सब? मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल Gaonkishanti में। ज़िंदगी में कल क्या हो ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन जो आज है वो है। तो मैं जा रही हूँ हॉस्पिटल और अपना जो है वो जांच करवाने। तबीयत पता ही है आप सबको कि ठीक नहीं है।
हेलो, कैसे हो आप सब? मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल Gaonkishanti में। और अभी सुबह के दस बज रहे हैं और मैं तैयार हुई हूँ। तैयार का मतलब कि मैंने मैं कहीं जाने वाली हूँ, जाने वाली हूँ हॉस्पिटल और अपना जांच वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें करवानी है। कल दवाई तो खाई थी बट आराम नहीं हुआ है बहुत टाइम से। तो आज लौकी की सब्ज़ी और रोटी सिंपल सी बनाई है नाश्ते में, मतलब नाश्ता खाना पूरा दिन तो वहीं लग जाएगा। तो सोचा कि पहले दो मिनट आप सबसे बातें कर लूँ, थोड़ी सी घबराहट हो रही थी। और ये जो है ये तैयार है होके और वही काम कर रहे हैं जो करते हैं, मतलब मोबाइल चला रहे हैं।
तो ये देखिए यहाँ से हम निकलने वाले थे अपनी बाइक से, लेकिन आजकल ना हमारी बाइक भी जो है ना वो ठीक नहीं है और धूप भी बहुत ज़्यादा लगती। तो इन्होंने बोला कि तुम बाइक से जाओगी और तुम्हारी तबीयत नहीं ख़राब, चक्कर आ रहे हैं, दर्द है, तो पता चला तुम वहीं पे सोने लगी, लुढ़कने लगी तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो चलो हम ऑटो से चलते हैं। तो यहाँ पे ना हॉस्पिटल हमारे यहाँ से ना पंद्रह किलोमीटर दूर है, तो यहाँ पे ऑटो मिल जाते हैं। गांव में आपने देखा होगा कि सड़क से ऑटो मिल जाएंगे, जो आप जहाँ कहेंगे वहाँ ले जाके छोड़ देते हैं। और इन्होंने बोला कि क्या मैं गाड़ी मंगवाऊँ या एम्बुलेंस बुलवाऊँ, मतलब थोड़े से ये भी परेशान से हो गए हैं। तो ये देखिए मैं और मैं और ये जो है ये तीनों लोग निकल गए हैं हॉस्पिटल के लिए। और दिखाती हूँ कि आखिर में ऐसा मतलब अचानक से इतना ज़्यादा क्यों ख़राब हो गया। और दिल तो डर जाता ही जाता है, क्योंकि मेरे जैसे कमज़ोर दिल वाले लोग समझ सकती हैं आप सब। इसीलिए सोचा कि चलो वीडियो तो शेयर करूँगी ही करूँगी, क्योंकि नहीं जानता कौन सा दिन किसकी ज़िंदगी का क्या हो क्या नहीं हो। तो अच्छा लगता है आप सबसे थोड़ा सा बातें कर लेती हूँ, तो बताऊंगी कि आखिर में क्या हुआ है, क्यों हुआ है और क्या आगे होने वाला है, वो सब वीडियो में शेयर करूंगी। तो ये देखिए हम लोग जो वो ऑटो से निकले और इतनी ज़्यादा लू चल रही थी ना यहाँ पे, इतनी ज़्यादा लू चल रही थी कि आप मतलब समझ सकते हैं। हम लोग निकल गए थे साढ़े दस या ग्यारह बजे के करीब में। डॉक्टर ने मुझे ना खाली पेट बुलाया, इन्होंने बोला कि तुम खाली पेट ही चलना। मेरा पूरा देख रहे पूरा चेहरा कैसे हो गया, मतलब कभी मैं ऐसी नहीं दिखती हूँ। तो उन्होंने बोला था कि खाली पेट चलना, तो खून के जांच में रिपोर्ट्स कुछ जांच ऐसी थी जो बिना खाना खाए और बिना चाय पिए ही आ, मतलब होने वाला था। तो इसीलिए मैं आ, कुछ खा पी के नहीं चली हूँ और वहाँ जाने के बाद देखते हैं कि क्या होता है। तो ये देखिए हमारे यहाँ का हरा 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 रास्ता, तो थोड़ा सा, और मैं यहाँ बैठे बैठे रिकॉर्ड कर ली। मेरा तो इच्छा नहीं कर रहा था, कभी वो ऐसे कर रही थी कभी वैसे कर रही थी आ, कि मम्मी ले आओ, मम्मी खुश रहो, मम्मी हंसो। पता नहीं जब मैं बीमार होती हूँ ना तो वो बच्चा मेरा इतना ज़्यादा दुखी हो जाती है ना कि रो भी रही थी शाम को कि मम्मी अब जल्दी ठीक हो जाओ, जल्दी ठीक हो जाओ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। और ये देखिए, ये वाली पुल जो है वो हमारे यहाँ बन रही है। यहाँ से ट्रेन जाने लगेगी और हमारा गांव जो है वो विकसित हो जाएगा बहुत जल्द, जब ये गंगा नदी पे ये पुल, ये प्रोजेक्ट I think सोलह या सत्रह से चल रहा है और दो हज़ार इक्कीस बाई इक्कीस तो ये चल रहा है ना, इक्कीस चल रहा है ना शायद, हाँ पता नहीं, मैं बीमार हूँ तो मेरी याददाश्त लगता है कमज़ोर हो गई है। तो जल्दी ये पुल बन के कंप्लीट हो जाए। गंगा जी में पानी देखिए पूरा बलुअट पड़ गई पड़ गया है और थोड़ा सा पूरा काई काई वाला पानी बचा है, क्योंकि इतनी ज़्यादा इस साल गर्मी मुझे लग रही है ना कि बहुत ज़्यादा ही गर्मी जो है वो इस साल होने वाली है। तो गंगा मैया की जय कर लीजिए। हम जब भी जाते हैं ना तो गंगा मैया का दर्शन करके ही जाते हैं, मतलब पड़ती ही पड़ती हैं ये रास्ते में। तो ये पुल जो है वो इस साइड से आधा से ज़्यादा बन चुका है, बस दो हज़ार बाईस या तेईस तक ना इस पुल पे ट्रेन चलने लगेगी और हमारे यहाँ से भी स्टेशन बन जाएगा हमारे गांव में भी। उसके बाद ना डॉक्टर ने, हमने जांच करवा लिया था, बहुत ब्लड वगैरह सब निकल गया था मेरा, तो उन्होंने बोला कि इनको कुछ खिला पिला के ले आइए, इनको जूस पिला के ले आइए ताकि ये जो हैं, और यहाँ पे ना आपको ऐसी ही दुकानें मिलेंगी, मतलब जहाँ की जैसी हैं वैसी ही मिलेंगी। तो जूस पिला के ले आइए और कुछ खिला के, बहुत सारा पानी पिलाइए। कुछ और जांच मेरा अल्ट्रासाउंड वगैरह चीज़ बाकी थी तो इसलिए ये लेके आ गए, बोले कि चलो। और जब हम यहाँ आए तो तरह तरह की चीज़ें यहाँ पे जूस के नाम पे, मतलब गाजर, मूली, भिंडी, करेला, नमकीन, मिर्ची, पता नहीं क्या क्या वो भैया जो है वो डाल के हमें बना के जो दिए हैं। तो मेरे से ना पिया ही नहीं जा रहा था, क्योंकि गाजर, मूली, लौकी, करेली, मतलब वो जान गए कि मतलब बीमार है, तो वो लगा कि आज ही मेरे को एकदम अच्छे से आ, मतलब ठीक करके ही भेजेंगे। तो यहाँ पे हम लोग जो है वो जूस पी रहे हैं।
और आप सबने भी बोला था कि आप जो है वो उसका जूस पीजिए, क्या बोलते हैं, अनार का, चुकंदर का, तो वही सारी चीज़ें मैं मतलब सोच रही हूँ कि ट्राई करूँ और मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ।
उसके बाद ना यहाँ पे इनके लिए एक कपड़ा लेना था होली के लिए, तो ये बोले कि बस दस मिनट दे दो, ज़्यादा मत दो, आ, क्योंकि हमारे यहाँ हमारे जांच की रिपोर्ट आने में ना टाइम थी। डॉक्टर ने बोला कि आप एक डेढ़ घंटे बाद आइए, तो इनको कुछ खिला पिला के और मतलब रिपोर्ट आने में थोड़ा सा और टाइम था, तो हम बस इसी ज़्यादा हॉस्पिटल के जस्ट सामने ये एक दुकान थी, दुकान नहीं मॉल टाइप का था, तो मैं सोची कि चलो इनके लिए कपड़े देख लेती हूँ, क्योंकि ये जो है वो ऑनलाइन कपड़े लेना बिल्कुल ये पसंद नहीं करते हैं। और अरम्या भी, अरम्या के कपड़े भी मैं कभी ऑनलाइन नहीं लेती हूँ। उसको होली में जो पहनना है वो मैं गुजरात से लेके आई थी, और जो नॉर्मल भी वो घर में पहनती है वो बहुत कम ऐसी चीज़ें होती हैं अरम्या के लिए। मैं इनके कपड़े चार हज़ार, तीन हज़ार, दो हज़ार के एक आते हैं, उतने में तो मेरी ना जाने कितनी साड़ियाँ आ जाएंगी। और मैं इनके कंधे पे ऐसे सो रही थी और अरम्या इधर से वीडियो बना ली।
मैं आ गई हूँ हॉस्पिटल से घर और मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, क्योंकि मैं जब भी बीमार होती हूँ तो या तो मैं अपनी मम्मी को मिस करने लगती हूँ या फिर मेरा मन बहुत ज़्यादा घबराने लगता है।
बहुत ज़्यादा मेरे मेरे को बेचैनी और मेरी हालत भी थोड़ी सी ज़्यादा, क्योंकि मेरे पैरों में स्वेलिंग इतनी ज़्यादा कभी लाइफ में नहीं थी। पैरों में नहीं, मेरे पूरे बॉडी में स्वेलिंग आ चुकी है। आप सब देख सकते हैं, ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये कान के पास ये वाला जगह जो है यहाँ भी आ गई है। मेरे आँखों पे ही, आँखों में भी स्वेलिंग आ चुकी है। तो मैं आ गई हूँ अपने घर और मेरा जो है वो ब्लड का जांच गया है, बनारस जाता है। बहुत सारी चीज़ें हमारे यहाँ जिला अस्पताल में भी हो जाता है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें बनारस गई हैं। कुछ रिपोर्ट कुछ रिपोर्ट मेरी आ, कल मिल जाएंगी, ये ले जाके लेके आएंगे। लेकिन जो डॉक्टर ने बताया है वो सारा मैं I think आपको एक दो दिन में बता पाऊँगी। उन्होंने बोला आपको एडमिट होना पड़ेगा शायद, और काफ़ी टाइम के लिए आपको एडमिट होना पड़ेगा। कल के वीडियो में मैं बताऊँगी आप सबको। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम लाइफ में कभी नहीं सोचा था। और अच्छा पत, अच्छा पता है, हम जैसे जैसे मेरे जैसे जो कमज़ोर दिल वाले हैं उनको थोड़ा सा खरोच भी लगता है ना, तो उनको लगता है कि वो गए गए। और ये मेरे साथ पहली बार हो रहा है। मेरे पैरों में स्वेलिंग और मेरे घुटनों में थोड़ा बहुत होता था रम्या के होने के बाद से लगातार, लेकिन इतना ज़्यादा होगा कि मैं आपको दिखा नहीं सकती। वो चीज़ें मैं यूट्यूब पे नहीं दिखा सकती, जितना मैं कष्ट में हूँ, जितनी मैं परेशानी में हूँ। और जितने भी मेरे जानने वाले हैं जो यूट्यूब से भी जुड़े हैं, जो बहुत अच्छे मेरी फ्रेंड्स हैं, उनको मैंने जब फ़ोटो भेजी तो वो मेरे को चार पांच बार कॉल की। और हॉस्पिटल में जाने के बाद मैं बस इनके लिए एक कपड़ा ली, मतलब क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी था वो लेना। होली है, मैं कुछ नहीं पहनूंगी चलेगा, लेकिन बेटी और हस्बैंड और एक और मुझे बात करनी थी कि लोग बोलते हैं आप हस्बैंड के लिए कुछ नहीं लेती हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे हस्बैंड ऑनलाइन कपड़े नहीं लेते, वो एक ही चीज़ पहनते हैं, जैसे कि घर बाहर के लिए या फिर कोई त्यौहार के लिए बहुत अच्छा सा पहनते हैं। घर के लिए वो नॉर्मल सा टी शर्ट और लोअर में ही रहते हैं, तो वो दुकान से ही चीज़ें लेना पसंद करते हैं। तो हम जाके लेके आए। थोड़ा देर मैं आराम की हूँ, फिर मैं आप सबसे मिल रही हूँ। मैं वीडियो ना भी बनाती तो काम चल जाता, लेकिन आज जो है वो दिन है, दिन कौन सा है आज, दिन है मंगलवार या बुधवार, पता नहीं, याद नहीं आ रहा। आ, वीडियो कब जाएगी ये भी नहीं पता। मैंने एक दो हॉल शूट किए हैं, वो हॉल जो है वो एक और दो दिन में आ, मैं डालती रहूँगी, वही हॉल जाएंगे। अभी शायद मेरी ब्लॉगिंग ना जाए, लेकिन और मैं अगर हॉस्पिटल में चली गई और भर्ती हो गई तो काफ़ी टाइम तक मेरे ब्लॉग नहीं जाएंगे। वैसे भगवान से प्रे करिएगा कि मैं किसी के भी कमेंट का रिप्लाई भी नहीं एक दो दिनों से दे पा रही हूँ, तो माफ़ करिएगा। मेरी आंखें देख के आपको पता चल जाएंगी कि मैं कितनी ज़्यादा परेशान हूँ। और पता नहीं क्यों मैं बड़ी इमोशनल सी हूँ अपनी ज़िंदगी में। जब भी मुझे बीमार, मतलब मैं बहुत ज़्यादा बीमार होती हूँ तो मुझे ये लगने लगता है कि मिलूँगी, पता नहीं कब मिलूँगी, नहीं मिलूँगी, कल किसने देखा नहीं जानते, कल क्या होगा नहीं जानते। आज जो है बस उसको जी लेना है। सब्सक्राइब करने को बोलूँ कि नहीं बोलूँ समझ नहीं आ रहा, लाइक्स कुछ नहीं आज बोलूँगी, मन ही नहीं है, मतलब पता नहीं कल क्या होगा नहीं पता। कल रिपोर्ट आएंगी, शायद कल के बाद मैं हॉस्पिटल में भर्ती हो जाऊँ। और नहीं पता कल क्या होगा, कल शायद सब कुछ अच्छा होगा। एक छोटी सी रिपोर्ट आई जो ब्लड वाली है, जिसमें मेरा ब्लड जो है सिक्स पॉइंट कुछ है, ब्लड जो है वो सेवन पॉइंट कुछ, सेवन पॉइंट आई थिंक है। उसके अलावा सारी रिपोर्ट कल आएंगी और कुछ रिपोर्ट बनारस से बन के आएंगी, शायद मुझे बनारस भी जाना पड़े। होली कैसे मिलेगी नहीं बनेगी नहीं पता। अगर कल अच्छा फील किया, अगर हॉस्पिटल में भर्ती ना होना पड़ा तो शेयर करूँगी क्या लेके आई हूँ। लेके आई हूँ बस हस्बैंड के लिए कपड़े और कुछ भी नहीं लेके आई। मिलूँगी पता नहीं, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए। लेकिन उम्मीद है कि कल मिलूँगी, क्योंकि उम्मीद पे पूरी दुनिया कायम है। और जो हॉल सूट किए हैं वो जाएंगे, प्लीज़ उनको प्यार दे दीजिएगा अगर आपको अच्छे लगेंगे तो। तीन आई थिंक तीन या चार वीडियो मैंने शूट करके प्राइवेट करके रखे होंगे, और एक चूल्हे के खाने का भी होगा वीडियो, वो सारी एडिट करके अगर डाल पाऊँ, एक दो प्राइवेट में भी है।